जब तक बिठल भगवान के दरशन ना कर लेते, पानी भी नहीं पीते थे, रोज नित्य बिठल भगवान के दरशन करते, एक बार की बात है कि रोग से ग्रसित हो गए और पीलिया रोग हो गया, जब पीलिया रोग हो गया तो बिस्तर पकड़ लिए, खाट से उठी नहीं प पाते थे तो जब उठ नहीं पाते तो बताओ कैसे जा करके भगवान का दर्शन करते बड़े परिशान होते लेकिन बिस्तर पर पड़े रहते क्या करें अचा कोई सांसारिक वेक्ती होता तो वो कहता पताओ हम इतना भजन करने हमने कथाएं सुनी कथा कराई कथा माला जपा और भगवान ने हमें रोग दे दिया संसारिक होता तो कितनी शिकायते करता लेकिन संत किसी भी परिस्तिती में भगवान से शिकायत नहीं करते भगवान का हर परिस्तिती में अनुग्रही ही समस्ते है कृपा ही समस्ते और ये कलिकालिकी घटना है नश्यत रूप से और सत्य है चिंता भगवान को हो गई, गोविंद को हो गई, जब कुछ दिन तक दर्शन करने नहीं जा पा रहे थे, तो आशर होगा ये घटना सुनकर, साक्षाद भगवान कृष्ण राधा रानी के साथ धराधाम पर पधारे, और धराधाम पर जब पधारे, अनेक अमलात्मा, महात् सात्मा, रिशी मुनी, जादू, संत, तपसी, ज्यानी, ध्यानी, जोगी, सती, जाद्वी, सब पधारे, भगवान आए है, सभी पधारे दर्शन करने के लिए, लेकिन आशरे है, बड़े-बड़े भक्त सामने, अब भगवान के नेत्र चंचल है, भगवान कभी इधर दे भगवान इधर उदर इधर उदर भी देख रहे है, भगल में किशोरी जी खड़ी, राधा रानी खड़ी, राधिकाजु ने कहाँ कि प्रभू मैं देख रही हूं इतने बड़े-बड़े भक्त तुमारे सामने, ज्यानी, ध्यानी सब खड़े हैं, लेकिन तुमारे नेत् चल हैं, और हमें लगता है कि जैसे तुम कुछ ढूंड रहे हो, क्या ढूंड रहे हो, भगवान ने कहा हम ढूंड ये रहे हैं कि सब तो हमें दिखाई दे रहे हैं, लेकिन हमारा भक्त तुका राम हमें दिखाई नहीं दे रहा, और हमारा, हमारी नित्र तुका राम को ही हमारी नेत्रत तुखाराम को डोट तो पता चला भगमान आप तो सब जानते हैं कि वो तो पीलिया रोग से गरसिते हैं और भगवान ने नौकर का वेश बनाया रादा जी से का बन जाओ नौकरानी रादिका जी भी बन गई नौकरानी और दोनों गए हैं तो काराम की कुटिया में इतनी सेवा की एक महिने तक इतनी सेवा की कि संत तुकाराम स्वस्त हो गए और जब संत तुकाराम स्वस्त हो एक माला नौकर के गले में पहनाया, एक माला नौकरानी के गले में पहनाया, और पहना कर कहा कि तुमने हमारी इतने मन से सेवा की, इतनी सेवा की, कि हम स्वस्त हो गए, हम तुम्हें बहुत साथ वाद देते हैं, बहुत धन्यवाद देते, और प्रभू से यही प्रार्थना करते हैं कि कभी तुम्हारे उपर भी संकट आए तो जैसे गोविंद ने हमारी मदद की तुम्हारी भी गोविंद मदद करे यही कह करके माला पेनाया और जैसे माला पेनाया नोकर नोकरानी को विदा किया लेकिन अब तुकाराम को लगा कि कई दिन हो गए दर्शन करने से व माला अभी अभी थोड़ी दिर पहले नौकर नौकरानी के गले में डाला था वही कृष्ण और राधा पहन कर खड़े थे वही भग्त भग्त सल भगवान पहन कर खड़े ते यह देखा रोना शुरू कर दिया प्रभु तुमने हमारे लिए नौकर का देश धारण किया भगवान निश्यत रूप से आते हैं और भग्त की ही दृष्टी से भगवान को समझा जा सकता है भग्त की दृष्टी से भगवान को जाना जा सकता है